दोस्तों, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और हमारी हर एक वीडियो को वापस आकर देखने के लिए आपका हृदय की गहराइयों से विनम्रता पूर्वक धन्यवाद। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ घुटनों के दर्द की तकलीफ को कैसे दूर किया जाए। ये हम सब जानते हैं कि घुटनों के दर्द को आयुर्वेद में बड़े तरीकों से दूर किया जा सकता है बिना किसी दवाई से। दोस्तों, लेकिन आज का ये तरीका थोड़ा खास इसलिए है क्योंकि आपको घर पे रखी चीज़ों से ही इसका इलाज करना है, बाहर कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है और आपको बहुत ज़्यादा झंझट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जिसके घुटनों में पहले ही दर्द हो रहा है वो इंसान पहले ही अपने काम को करने में इतना समर्थ नहीं है, तो वो कैसे ज़्यादा तकलीफ कर पाएगा। दोस्तों, आज का ये तरीका उन सभी लोगों के लिए बहुत खास है। आपको मैं एक चीज़ बताने जा रही हूँ कि घुटनों के दर्द की तकलीफ अगर बड़ी उम्र में हो रही है, यानी कि उम्र आपकी ज़्यादा है तो घुटनों में दर्द हो रहा है, तो ये घुटनों के कार्टिलेज, जिसे दो घुटनों के बीच की चक्की कहा जाता है, उसके घिसने से होता है। दोस्तों, वहाँ के जो कार्टिलेज होते हैं वो घिस जाते हैं तो घुटनों में दर्द शुरू हो जाता है। लेकिन अगर यही तकलीफ आपको छोटी उम्र में हो रही है, यानी छोटी उम्र के अंदर आपको घुटनों का दर्द हो रहा है, तो ये शरीर के अंदर वात धातु और कफ धातु के बढ़ने के कारण हो रही है। दोस्तों, इन दोनों ही तरह की तकलीफों को, चाहे तो आपकी उम्र ज्यादा है और कार्टिलेज घिस चुके हैं, या फिर आपकी उम्र छोटी है और आपके शरीर के अंदर कफ धातु और वात धातु इनबैलेंस हो चुका है, ज्यादा हो चुका है, इन दोनों ही तकलीफों को अलग-अलग तरीके से कैसे दूर किया जा सकता है। दोस्तों, अब मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि जिनको बड़ी उम्र में ये तकलीफ हो रही है उन लोगों ने क्या करना है। एक चीज अलग उन्होंने करनी है जो छोटी उम्र के लोगों से, वो पहले बता देती हूँ, फिर मैं आपको बता देती हूँ कि बड़ी उम्र के लोगों ने और छोटी उम्र के लोगों ने घुटनों के दर्द को दूर करने के लिए कौन सा इलाज फॉलो करना है। अगर आपकी उम्र ज़्यादा है और कार्टिलेज घिसने की प्रॉब्लम आ चुकी है तो दोस्तों आपने जो एलोवेरा जेल आता है ना, नॉर्मल एलोवेरा जेल आपके घर पे पौधा होगा या मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है दोस्तों, उसको लगाकर आपने धूप में कम से कम 20 से 25 मिनट के लिए बैठना है। अब ये एलोवेरा क्या काम करेगा ये जरूर जान लीजिए। एक अंधविश्वास के तौर पर अगर आप घुटनों पर लगा लेंगे और आप सोचेंगे पता नहीं फायदा करेगा क्या नहीं करेगा, तो आपको एक चीज बता दूं, जब आप अपने घुटनों पर या जोड़ में कहीं भी आपके दर्द हो रहा है, वहां आप एलोवेरा जेल लगाकर अगर धूप में बैठते हैं तो आपकी बॉडी के अंदर विटामिन डी ज्यादा जाएगा। विटामिन डी एक ऐसा विटामिन है जो आपकी बॉडी में कैल्शियम को लेकर जाता है और हड्डियों तक पहुंचाता है, यानी हमारी बॉडी के अंदर विटामिन डी होना बहुत जरूरी है, तो वो हमें ज्यादा से ज्यादा धूप से मिल सकता है। तो दोस्तों आपने एलोवेरा जेल लगाकर रखनी है ताकि कैल्शियम के साथ साथ आपकी हड्डियों के जो कार्टिलेज घिस चुके हैं वो दोबारा बनने में बहुत मदद मिल सके। दोस्तों अगर आप सोचेंगे कि आपने एक दिन ऐसा किया और आपके कार्टिलेज दोबारा बन सकेंगे, ये बिल्कुल नामुमकिन है, ऐसा नहीं हो सकता। कम से कम आप इसे एक महीने के लिए रोजाना करिए। और ये गर्मियों का सीजन है और ये बहुत अच्छी बात है कि अभी गर्मियां हैं और आप कभी भी धूप ले सकते हैं, यानी शाम के छह बजे तक तो धूप रहती ही है।
दोस्तों, वीडियो में आगे चलते हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक जानकारी और देनी थी जो बहुत ही खास है। दोस्तों, अगर आपके अंदर भी नेगेटिव विचार बहुत ज्यादा हैं, आप भी खुश रहने का मूल मंत्र ढूंढ रहे हैं, दोस्तों आप मेहनत बहुत करते हैं लेकिन उतना फायदा, उतना बेनिफिट आपको नहीं हो पाता। आपको लगता है कि हमें ऐसी कौन सी ट्रिक फॉलो नहीं की कि हमें मेहनत का फल नहीं मिला। दोस्तों, अगर आपके अंदर भी इन चीजों को जानने की उत्सुकता है, आप उन्नति के रास्ते पर जाना चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपकी टेक्निक जो है वो आपको स्लो लग रही है, अगर आप इन सभी चीजों को जानना चाहते हैं तो आप हमारे एक और चैनल Healthy Life Motivation को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आपको इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जरूर इस वीडियो को देखिएगा। दोस्तों, अब मैं आपको बताने जा रही हूँ इलाज कौन सा करना है, चाहे आपकी उम्र बड़ी है या छोटी है, आपके घुटनों में लगातार दर्द हो रहा है, क्योंकि किसी भी दर्द का कारण क्या है, आपकी बॉडी के अंदर वात धातु और कफ धातु बढ़ चुका है। दोस्तों, कुछ ऐसी चीजें हैं जो हमारे शरीर में से वात और कफ को बहुत आराम से शरीर से बाहर कर सकती हैं। दोस्तों, आपको मैं तीन ऐसी चीजें बता रही हूँ, तीनों चीजों का सेवन आपने नहीं करना, आपने सिर्फ एक चीज का सेवन रोजाना करना है। तो सबसे पहली और कॉमन सी चीज है दोस्तों अदरक। आपके घर में बहुत आराम से मिल जाएगी। अदरक के अंदर एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती हैं। दोस्तों, एंटी इंफ्लेमेटरी जो प्रॉपर्टीज हैं वो हमारी बॉडी में से सूजन और दर्द को दूर करने का काम करती है। अगर आप इसका इस्तेमाल लिमिट में रोजाना करते हैं तो आपकी बॉडी में वात नहीं बढ़ेगी। दोस्तों, ये वात और कफ बढ़ती क्यों है? जब आप जो भी खाना खाते हैं वो पचता नहीं है, उसमें से आपको पोषक तत्व ना मिलकर अम्ल बनता है। अम्ल क्या करता है, आपके जोड़ों के साथ जाकर जमा हो जाता है, चाहे तो वो घुटनों के साथ जाकर जमा हो जाए या फिर बॉडी के किसी भी जोड़ के साथ जमा हो जाए। ये खाना ना पचने के कारण दोनों प्रॉब्लम्स आती हैं जब खाना अच्छे से नहीं पचता। तो आप रोजाना अदरक का सेवन कीजिए। अदरक का सेवन किस तरीके से किया जा सकता है, आप चाहें तो कच्ची अदरक खाना खाने के साथ चबा लीजिए। दोस्तों, कोई झंझट नहीं है इसमें, आप चाहें आप बना सकते हैं तो आप अदरक की चाय बनाकर पी लीजिए। नॉर्मल एक गिलास पानी के अंदर थोड़ी सी अदरक को उबाल कर पी लीजिए। दोस्तों, ये दोनों ही तरीकों के द्वारा आप बॉडी में से वात को दूर कर सकते हैं और ये घुटनों के दर्द को दूर करने के लिए आयुर्वेद में एक औषधि माना गया है अदरक को। दोस्तों, दूसरी चीज है हल्दी। हल्दी के अंदर एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं। ये जोड़ों के दर्द को हील करने का काम करती है, यानी आपकी बॉडी में चाहे तो मसल पेन है, चाहे जोड़ों का दर्द है, उसे ठीक करने का काम करती है। और हल्दी आज के टाइम में आपको लेना बहुत जरूरी है, चाहे गर्मियां चल रही है, क्योंकि ये हमारी बॉडी के अंदर एक एंटीवायरल की तरह काम करती है, हमारी बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज को पैदा करती है, हमारी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाने का काम करती है। दोस्तों, अगर आप घर पे रह रहे हैं, आपके जोड़ों में दर्द हो रहा है, आप हॉस्पिटल जाने से डरते हैं कि हॉस्पिटल ना जाना पड़े, पेन किलर खाकर, दर्द निवारक गोली खाकर हम घर पे ही बैठे रहें, कोई बात नहीं, दर्द को सह लेते हैं, तो आप रोजाना हल्दी वाला पानी या हल्दी वाला दूध पीना शुरू कर दीजिए। दोस्तों, तीसरी चीज है अश्वगंधा।
अश्वगंधा के गुण आपको बताऊं तो शायद ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। दोस्तों, जिनके जोड़ों में दर्द रहता है, जिनके घुटनों में दर्द रहता है, जिनको भी गठिया हुआ यानी संधिवात की समस्या हो चुकी है, जॉइंट पेन की समस्या हो चुकी है, तो ये अश्वगंधा एक नेचुरल स्टीरॉइड की तरह काम करता है। नेचुरल स्टीरॉइड क्या होते हैं? दर्द को दूर करने वाली चीजें। नेचुरल का मतलब ये हुआ इसमें कि ये स्टीरॉइड आपको किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। दोस्तों, ये जो अश्वगंधा है इसका नेचर एल्कलाइन होता है, यानी कि ये आपकी बॉडी में एसिड को भी नहीं बढ़ाएगा। आप इसका रोजाना सेवन कीजिए, वो भी लिमिट की मात्रा में, आपको एनर्जी भी मिलेगी, आपके जोड़ों का दर्द, घुटनों के दर्द भी दूर हो जाएगा। इसका लेने के साथ आपको थोड़ी सी चीजों का ध्यान रखना है कि आपने थोड़ी वॉक जरूर करनी है, एकदम से लेटना नहीं है, सोना नहीं है, यानी इसको डाइजेस्ट होने देना है। दिन में एक बार इसका इस्तेमाल करना है। आप चाहे तो पानी के साथ कर लें, आप चाहे तो इसका सेवन गुनगुने दूध के साथ या गुनगुने पानी के साथ कर लीजिए। दोस्तों, किन लोगों ने अश्वगंधा का सेवन नहीं करना, तो जो भी प्रेग्नेंट लेडी है, जिनकी किडनी में कोई प्रॉब्लम है, किडनी अच्छे से काम नहीं करती, लीवर अच्छे से काम नहीं करता, या फिर जिनको हार्ट प्रॉब्लम है, उन लोगों ने अश्वगंधा का सेवन नहीं करना। क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया, इसे खाने के बाद आपको इसको पचाना भी पड़ेगा और पचाने के लिए आपको वॉक करनी पड़ेगी। चाहे आपके घुटनों में दर्द हो रहा है तब भी आप थोड़ा थोड़ा वॉक जरूर करें ताकि ये बहुत अच्छे से डाइजेस्ट हो जाए। दोस्तों, अब मैं आपको एक चीज और बताने जा रही हूँ, अजवाइन। दोपहर का खाना बनाते हो ना, दोपहर के खाने में आपने आधा चम्मच सब्जी के अंदर अजवाइन जरूर डालनी है। दोस्तों, अजवाइन को आयुर्वेद में दर्दनाशक कहा गया है। दर्दनाशक का मतलब यही है कि अगर तो आपके मसल पेन हो रहा है या फिर जोड़ों में दर्द हो रहा है, घुटनों में दर्द हो रहा है और आप चाहते हैं बहुत आसानी से इस दर्द को दूर किया जा सके बिना झंझट के, आपको रोज रोज किसी चीज को नहीं करना पड़े, तो रोजाना आपने सिर्फ एक काम करना है, अजवाइन अपने सब्जी के अंदर जरूर डालनी है। ऐसा करने से बॉडी के अंदर वात नहीं बनेगी। जो आपकी छाती के अंदर कफ जमा हो चुका है, बलगम जमा हो चुका है, क्योंकि ये का, क्योंकि ये अजवाइन का जो नेचर होता है ना, गर्म होता है, ये कफ को पिघलाकर शरीर से बाहर करता है। इसके अलावा मेथी दाना, मेथी दाने को आयुर्वेद में एक ऐसी औषधि बताया गया है जो हड्डियों के दर्द, जोड़ों के दर्द को तो दूर करती ही है। इसके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में कैल्शियम होता है। इसके साथ साथ ये हमारी बॉडी के अंदर जिनको भी डायबिटीज की समस्या है, जिनको भी हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है, जिनके शरीर में भी बुरा कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, ये मेथी दाना उनके लिए भी बहुत अच्छा है। अब आपके माइंड में ये चीज आएगी, क्या हम गर्मियों में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं? दोस्तों, लिमिट की मात्रा में आप हर एक औषधि का सेवन कर सकते हैं, एक दवाई के तौर पर, एक पानी के तौर पर नहीं कि आपका जब दिल चाहा आपने पी लिया, बल्कि एक औषधि के तौर पर आप इन दवाइयों का सेवन, इन चीजों का सेवन कर सकते हैं। जैसे कि रात को आपने एक चम्मच मेथी दाना भिगो देना है और सुबह आपने खा लेना है। एक हफ्ते के लिए रोजाना ऐसे कीजिए, उसके बाद अगला हफ्ता छोड़ दीजिए, फिर अगले हफ्ते आप ऐसे ही कीजिए। ऐसा करने से आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे।
बिना कहीं हॉस्पिटल जाए या डॉक्टर से मिले आप अपनी घुटनों के दर्द की तकलीफ को, बॉडी में वात बढ़ने की तकलीफ को और छाती में जो बलगम जमा हो जाती है उस तकलीफ को दूर कर सकते हैं। और इसके साथ साथ ये सभी चीजें यानी कि अदरक है, हल्दी है, अश्वगंधा है, अजवाइन है, मेथी है, ये आपकी बॉडी में एक और बेनिफिट करेगी। वो क्या है दोस्तों? आपकी इम्यूनिटी पावर, रोगों से लड़ने की क्षमता को बढ़ा देगी। क्योंकि आज के टाइम में लोगों को ये समझ आ चुकी है कि हर एक इंसान की इम्यूनिटी कितनी स्ट्रांग होनी चाहिए। वैसे तो इम्यूनिटी पहले भी स्ट्रांग ही होनी चाहिए थी, लेकिन आज के टाइम में असलियत में इसका अर्थ समझ में आ गया। दोस्तों ये वीडियो, ये जानकारी यहीं तक थी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी, आपके काम की है, तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों हो सकता है इस वीडियो की जरूरत किसी को हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और ऐसी ही इंफॉर्मेटिव videos आप और चाहते हैं, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर प्रेस करिए और ऑल नोटिफिकेशन बटन पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि आपको हर एक नई वीडियो की इंफॉर्मेशन, उसके अपडेट्स मिलते रहें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।